तो फिजी के राष्ट्रपति जी ने कहा कि hindi फिल्मों का मेरे पर बहुत प्रभाव है, मुझे मैंने बहुत फिल्म देखे। तो मैंने पूछा कि आप मुझे बताइए सबसे फेवरेट आपका सबसे प्रिय फिल्म कौन था, कौन सा था? तो उन्होंने कहा वो नो क्वेश्चन sholay. हाँ, आज हम इस विश्व hindi सम्मेलन के अंतिम चरण में आ चुके हैं। पिछले दिनों में हम सबका अनुभव हुआ है, हम सब लोगों ने भाग लिया है दस विचार सत्रों में, दो सांस्कृतिक कार्यक्रम भी हुए, दो प्रदर्शन भी थे। और इस अवसर पे सबसे पहले मैं अपना आभार, अपनी कृतज्ञता मैं प्रकट करना चाहूँगा उन लोगों को और उन व्यवस्थाओं को जिनके बिना ये आयोजन सफल नहीं होता। और सबसे पहले जो है ये आभार मैं प्रकट करूंगा फिजी सरकार को। फिजी सरकार को, क्योंकि जैसे आप सब लोगों ने देखा कि महामहिम राष्ट्रपति, माननीय प्रधानमंत्री, उन्होंने इस कार्यक्रम को कितना समय दिया, उनकी भावना, उनकी रुचि, वो सब आप लोगों के सामने प्रदर्शित था। और उनके अलावा कि मंत्रिमंडल के तीनों उप प्रधानमंत्री, खासकर प्रोफेसर बिमन प्रसाद जी, उनकी उपस्थिति और जितना सहयोग और सहारा जो हमें मिला इस सरकार से, आ, आ, सचमुच अगर सफलता का ये का एक बहुत बड़ा कारण है तो ये फिजी सरकार का योगदान। इसमें मैं आप चीज़ से अभी अभी बिमन प्रसाद जी ने जिक्र किया था hindi सिनेमा के प्रभाव के बारे में, तो मैं आपके साथ मैं ये भी शेयर करना चाहूँगा। जब हम हम लोग उस दिन मंच पे बैठे थे तो फिजी के राष्ट्रपति जी ने कहा कि hindi फिल्मों का मेरे पर बहुत प्रभाव है, मुझे मैंने बहुत फिल्म देखे। तो मैंने पूछा कि आप मुझे बताइए सबसे फेवरेट आपका सबसे प्रिय फिल्म कौन था, कौन सा था? तो उन्होंने कहा वो नो क्वेश्चन sholay. हाँ, और फिर उन्होंने कहा, आप लोग सब बैठे थे सामने, तो उन्होंने कहा मुझे अभी भी वो गाना याद आता है, वो दोस्ती। हाँ, तो वो दो, दोस्ती की भावना जो है हमने पिछले दो तीन दिन से अनुभव किया है और इसके लिए हम लोग बहुत कृतज्ञ हैं।
फिर मैं थोड़ा बहुत मैं आई सी सी आर के बारे में कहना चाहूँगा कि आज हमारे बीच उनके डायरेक्टर जनरल कुमार तुहिन जी उपस्थित हैं। ये आई सी सी आर के प्रयास से इकतीस देश के hindi विद्वान हमारे बीच आज बैठे और ये कोई छोटी बात नहीं है, क्योंकि उनके लिए ये पूरा व्यवस्था करना कि वो फिजी, क्योंकि काफ़ी दूरी से बहुत लोग आए हैं, तो आई सी सी आर ने बहुत मेहनत की है इस प्रोग्राम के सफलता के लिए और इसको भी हमें पहचानना होगा, मानना होगा। फिर मैं कहूँगा जो हमारी टीम एम ई ए जो है और उसमें खासकर मुरलीधरन जी का जो नेतृत्व है, जो हमारे सचिव हैं, जो सेक्रेटरी ईस्ट जो hindi डिपार्टमेंट को हेड करते हैं सौरभ कुमार जी, और जो हमारे जो अधिकारी जो हैं उन्होंने भी बहुत इस पे काम किया है और उनकी भी योगदान कोई कम नहीं है इसमें, और वो भी मैं आज पहचानना चाहता हूँ। और फिर हमारे उच्चायुक्त हैं कार्तिकेयन जी, हमारे सामने बैठे हैं, और उनकी टीम, और उन्होंने उन जो यहाँ की जो अरेंजमेंट्स जो हैं, जो ज़्यादातर हम लोगों ने उन पे हम उन पे निर्भर थे, और जैसे आपने देखा कि जो भी आपने अनुभव किया है पिछले दिनों में आ, वो उन्हीं के कारण है, तो आ, उनको भी अगर हम एक बार आप सब ताली बजा के पहचाने तो बहुत अच्छी बात होगी। इस सम्मेलन के दौरान मैं कुछ समय निकाल के मैं राजधानी सुबह भी गया था, और जो प्रोफेसर बिमन प्रसाद जी ने जो जिक्र किया कि कल वहाँ संसद में आ, आ, एक बार फिर आ, hindi में भाषण देने का आ, जो अनु की अनुमति जो दी गई है, मुझे खुद मैं मैं थोड़ा लेट पहुंचा तो मैं उनको तो मैं सुन नहीं पाया, पर उनके जो साथी जो हैं चरणजीत सिंह, उनकी भाषण को जो है मैं गैलरी में बैठा था तो मुझे सुनने का सौभाग्य मिला। आ, तो आ, जो एक किस्म से उनके इतिहास में एक ये, ये महत्वपूर्ण घटना है, और हमें जो है hindi प्रेमी होते हुए हमें इसकी भी महत्व हमें समझनी चाहिए। आ, कल जो हमारी जो बातचीत हुई फिजी के प्रधानमंत्री और मंत्रिमंडलों के मंत्रिमंडल के सदस्यों के साथ, उसमें बातचीत तो ज़्यादातर आर्थिक आर्थिक विषयों पे, सुरक्षा के मामले में और जो आ, हमारा जो विकास डेवलपमेंट पार्टनरशिप के जो प्रोग्राम जो हैं उसके बारे में हुई। पर हम लोगों ने ये विषय पर भी ध्यान दिया कि भारत की ओर से हम यहाँ जो सांस्कृतिक मुद्दे जो हैं इसमें हम इसको कैसे आगे बढ़ाएं, कैसे बल दें इसको, इसका विकास कैसे हो। और मैंने उनको आश्वासन दिया कि खासकर जो teaching जो है, hindi teaching, तमिल teaching और कुछ और भी भाषाएं जहां भी यहाँ डिमांड हो, हम अपनी ओर से ये पूरे करने के लिए तैयार हैं। और मुझे पूरा विश्वास है कि कुछ ही दिनों में इसको हम रूपरेखा दे पाएंगे। अब ये जो हमारी सम्मेलन जो है, आप सब जानते हैं कि इसमें थोड़ी सी विलंब हो गई कि कुछ सालों से हम कर नहीं पाए महामारी के कारण, तो ये गैप जो है थोड़ा दिखाई देता है। हम चाहते थे कि और भी बड़े स्तर में करें। तो इस समय पिछले दिनों में आप सबकी ओर से बहुत सारे विचार, आइडिया, सजेशन आए हैं कि आगे का रास्ता क्या होना चाहिए। और मुझे लगता है कि सबकी आशा है कि ये सम्मेलन जो है एक किस्म से hindi का एक महाकुंभ होगा, जहां दुनिया के लोग आएंगे, सब लोग जो हैं ये माने hindi के विषय में ये एक नेटवर्किंग, ग्लोबल नेटवर्किंग की एक प्लेटफॉर्म बनेगी। और इसके बारे में आ, कुछ लोगों ने कुछ प्रस्ताव भी दिए हैं हमें, हम इन सब पे विचार करेंगे। और हमें ये भी सोचना होगा कि आगे हम आ, जो आगे के सम्मेलन कब करें, कहाँ करें, किस रूप में करें, और ये जो है हम दिल्ली जाकर इस पे ज़रूर ध्यान देंगे और जो निर्णय लेंगे आप सबको परिचय किया जाएगा उसमें। पर एक चीज़ है कि जो आप, आप सब में जो उत्साह और जो ऊर्जा जो हमें दिखाई देती है, मुझे पूरा विश्वास है कि हमें hindi विश्व सम्मेलन जो है रेगुलरली हो सकता है कि एक बार भारत में, एक बार विदेश में करना चाहिए, पर ऐसे करना चाहिए जैसे मैंने कहा कि दुनिया दुनिया के जो भी hindi प्रेमी हैं, जो भी hindi को आगे बढ़ाना चाहते हैं, आ, उन वो उनको भाग्य लेने का आ, हमें एक अवसर देना चाहिए, क्योंकि हमारा लक्ष्य जो है वो एक ही है कि hindi को हम कैसे विश्व भाषा बनाएं।
और विश्व भाषा बनाने के अलग रूप हैं, अलग पहलू हैं, अलग तरीके हैं। तो ये एक ऐसा मंच है जहां सब लोग जो हैं अपनी परिप्रेक्ष्य से कुछ विचार सामने रखते हैं। तो हम सबको इस लक्ष्य की ओर मिलजुल कर काम करना चाहिए। मैं फिर से आप आप की ओर से मैं सबको जो जो भी जिन्होंने भी ये आयोजन को सफल बनाया है उनको मैं आभार एक बार और प्रकट करता हूँ और मेरी ओर से आप सबको नमस्कार।